ज्यादातर एग्जिट पोल झारखंड में इस वक्त कांटे की टक्कर का अनुमान जता रहे हैं। केवल एक्सिस माई इंडिया ने झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार बनने का दावा किया है। बड़ी खबर एग्जिट पोल ने जो अनुमान जताए हैं वो आपके सामने रख दूं। My India Axis My India के एग्जिट पोल के मुताबिक झारखंड की इक्यासी सीटों में इंडिया अलायंस को तिरपन सीटें मिलने की संभावना जताई गई है, जबकि एनडीए गठबंधन 25 सीट जीत सकता है। बाकी दूसरे एग्जिट पोल ने इसके बिल्कुल उलट नतीजों का दावा किया है। जरा बड़ी स्क्रीन पर मैं आपको लिए चलती हूं और आपको एक एक करके जो दावे किए जा रहे हैं, जो अनुमान जताए जा रहे हैं, वो जानकारी आपके सामने रख दूं। आप देखिए अलग अलग एग्जिट पोल का जो आंकड़ा इस वक्त सामने रखा गया है उसमें एक्सिस माई इंडिया के एग्जिट पोल को आप देखें तो एनडीए को 25 और इंडिया अलायंस को ज्यादा सीटें दिखाई गई हैं, यानी यहां पर इंडिया अलायंस का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। वहीं अगर बात करें मेट्राइस की तो 42 से 47 सीटें एनडीए को मिलने का अनुमान है, 25 से 30 सीटें इंडिया अलायंस को मिलने का अनुमान जताया गया है। पी मार्क के एग्जिट पोल को आप देखें जहां पे 31 से 40 सीटें एनडीए को मिल सकती है, 37 से सैतालीस सीटें मिलने का अनुमान इंडिया अलायंस को दिया जा सकता है। यानी कि इस एग्जिट पोल के मुताबिक ये लड़ाई बड़े कांटे की दिखाई दे रही है। वहीं अगर पीपल्स पल्स की बात करें, चौवालीस से तिरपन एनडीए को, इस अलायंस को मिलती हुई दिखाई दे रही है, तो इंडिया अलायंस को 25 से सैंतीस, यहां पर पलड़ा एनडीए का भारी दिखाई दे रहा है। जेवीसी की बात करें 40 से 44 सीटें मिल सकती हैं, इंडिया अलायंस को 30 से 40 सीटें मिलने का अनुमान। और पोल ऑफ एग्जिट पोल्स यानी कि ऑन एन एवरेज अगर पोल की बात करें, अनुमान की बात करें, तो लड़ाई आप देखिए बड़े कांटे की है। 36 से 46 सीटें एनडीए को जा सकती है, तो 34 से 40 सीटें इंडिया अलायंस को जा सकती है, जिसमें दो से पांच अन्य के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। और महाराष्ट्र की तरह ही झारखंड में इस बार बम्पर वोटिंग हुई है और वोटिंग का ये पैटर्न कहता है कि अधिकतर इस तरीके की हवा जब चलती है तो जो मौजूदा सरकार है उसके खिलाफ वोट का स्विंग दिखाई देता है। आप ये देखिए, झारखंड में दूसरे चरण के लिए मतदान हुआ, इस दौरान अड़सठ दशमलव चार पांच प्रतिशत वोट पड़े हैं। झारखंड में पहले चरण की बात करें तो छियासठ दशमलव छह पांच प्रतिशत वोट पड़े थे। ये देखिए पहला चरण और दूसरे चरण दोनों की बात कर लें। और अगर 2019 के चुनाव में वोट पैटर्न को आप देखें तो प्रतिशत पैंसठ दशमलव तीन आठ का था, यानी कि इस बार ये वोट परसेंट बढ़ गया है दो दशमलव एक सात प्रतिशत। इतनी बढ़ोतरी इसमें दिखाई दे रही है और इस वजह से सभी सियासी दल कुछ ज्यादा उत्साहित भी दिखाई दे रहे हैं।